हेलो गाईज वेलकम बैक टू मा यूटूब चैनल दोस्तों इंदोर अकोला फोरलेंड प्रोजेक्ट का कायर यह तेजगती से प्रगती पर है लेकिन इंदोर से बाइग्राम के बीच दो सुरंगे बनना अभी चुनोती पूर्ण लग रहा है आपको वैसे बता दे कि यह प्रोजेक्ट फोरलेंड प्रोजेक्ट है लेकिन भविश्य को दिखते हुए दोनों टनलों को सिक्स लेंड बनाया जाना है जो कि चुनोती पूर्ण कारे होगा दोस्तो एक सुरंग का काम सिम्रोल के पास कुछ महीने पहले शुरू हो चुका है जिसकी कि यह कवरेज में आपको दिखा रहा हूँ वीडियो में भेरुगा टनल है यह जबकि दूसरी जो टनल है वो बाइग्राम के पास बनने वाली है जिसमें वन विभाग की जमीन पर काम करने की अनुमती मिलने का इंतजार है दोस्तों कॉंटेक्टर कंपणी मेगा इंजिरिंग चाहती है कि मांसून से पहले दोनों सुरूंगों का कार यह पूरा हो जाए और तीन साड़े तीन महीनों में यह कार पूरा करना एक चुनोती पूर्ण होगा एक टेनल का कारियर इंदोर बाइपस के तेजी नगर से बलवाडा के भी चल रहा है और बताया जा रहा है कि नेशनल हाइवेज ऑथरिटी ओफ इंडिया ने इस 33 किलोमेटर के करीब लंबे हिस्से की फोर लेनिंग का काम हैदरबाद की मेगा इंजिरिंग को 1162 करोड रु बनाई है रिसीकेश और करन प्रयाग रेल लाइन के लिए भी तीन सुरंगों का निर्माण यही कंपनी कर रही है जिसमें अब इंदोर अकुला फोर लेन प्रोजेक्ट का सबसे जटिल हिस्सा यही है हमारा बहरुगाट वाली सुरंग और बाइग्रम वाली सुरंग जहां पर उची-उची पाढ़ियां को काटकर नया नेशनल हाईवे बनाया जा रहा है फोर लेन हाईवे और सुरंगे बनाने के बाद भेरुगाट के गमावदारों तीके मोल वाला रस्ता खत्म हो जाएगा साथी गाडियां आराम से आजा सकेगी घाट चड़ सकेगी किलो मिटर प्रती घंटे की गती के हिसाब से डिजाइन किया गया है मेगा इंजरिंग के प्रोजेक्ट मेनेजर ने बताए कि बारी से पहले दोनों सुरंगों को बनाकर तयार करना है अभी केवल सिम्रोल के और उसके असपस में काम हो रहा है भेरुगट वाली टरनल में ज सुरक्षा के लियास से चरणबट तरीके से सुरंग को तयाकार में बनाया जा रहा है आसपस बसावट भी है इसलिए ब्लास्टिंग काम दिन में ट्रैफिक रोकर करते हैं और रात में किसी तरह की ब्लास्टिंग नहीं की जाती है बाइग्राम सुरंग का काम भी जल्द श बार कर रहे हैं कि इनको भी मालूम है कि जो अभी मॉनसुन आएगा तो वह 2-3 महीने इनको काम करने में दिक्कत होगी और जो कार प्रगति रहेगी वह भी इत्ती मतलब जो प्रोग्रेस रहेगी वह भी कुछ ज़्याद अच्छी कति की नहीं रहेगी तो वह लोग भी चा ही है आई होप आपको ये न्यूस भी सुनकर अच्छा लगाओगा